वाइट रन, मेगनिफिजन्ट हिल्स, टेंपल, फूड और अपने कल्चर की वज़े से भूज इस वन अप दी बेस्ट डेस्टिनेशन्स टू विजिट इन गुजरात। भूज में आप beautiful landscapes, mountains, समंदर से लेके palaces, temples, border view और tent city के मज़े उठा सकते हैं। यहाँ पे सब लोगों को अपने पसंग की कोई ना कोई प्लेस जरूर देखने को मिलेगी। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे ही top places की जो की आप भूज और उसके आसपास में विजिट कर सकते हैं अपनी next trip पे। बाइद वे हमने इन सारे places पे vlogs बनाये हैं सो stay tuned for detailed vlogs as well। बूज की trip हम 3 sections में divide कर सकते हैं, places जो आप भूज सीटी के अंदर विजिट कर सकते हैं, दूसरे places जो आप भूज सीटी के 100 km वेस्ट साड़ पे विजित कर सकते हैं and third places जो आप भूज से 100 km नौर्थ डियरेक्शन में विजिट कर सकते हैं। सो चलिए विडियो स्टाार्ट करतें हैं और देखते हैं कि वो कौन-कौन से प्लेसी से जो कि आप भूच सी्टी के अंदर विजिट कर सकते हैं प्रागमहल और आइना महल 1200 दोनों प्लेसी आप एक ही बार में विजिट कर सकते हो बिकोज ये दोनों महल एक ही compound में situated है जिसको दरबार guard complex के नाम से भी जाना जाता है प्राग महल का नाम राओ प्रागमल जी 2nd के नाम के उपर से रखा गया है जिसे इस महल की स्थापना 1865 में करवाई थी और उस टैम पे इसको बनाने का जो cost था वो तकरीबन 30 लैक रुपिज हुआ था ऐसा माना जाता है प्राग महल को करणल हैंडरी विलकलिंस ने डिजाइन किया था इसी वज़े से यहाँ पे आपको अर्किटेक्चर में इंडियन एस दोले इस इटालियन दोनों की जलक नजर आएगी 2001 के अर्थक्वेक में ये महल को काफी ज़्यादा नुकसान हुआ था और अभी restoration के बाद ये महल public viewing के लिए open है यहाँ पे ground floor पे एक hall है और दो कमरे है वेराइस first floor पे दो rooms है वो public viewing के लिए open रखे गए है इस महल को विज़िट करने की जो टिकेट है वो है 60 रुपीज पर परसंट इसके अलावा अगर आपको camera यूज करना है तेन उसका 100 रुपीज एक्स्ट्रा चारज है ground floor पे आपको दर्बार hall देखने को मिलेगा जहाँ पे European style में chandeliers, mirror और काफी सारे classic statues भी रखे गए है यूद देखने को मिलता है प्राग महल से बाहर निकलते ही सामने की साड़ आपको दिखता है आइना महल आइना महल का मतलब है Palace of Mirrors 18th century में बनाए गए इस पैलेस की स्थापना राव लगपत जी के द्वारा 17-15 में हुई थी और इसको design किया था राम सिंग मालामनी आइना म देखने को मिलते है तेर इस अलसो हीरा महल जहां पर लगपत जी का बैड रखा गया है और जिसके बाजू में आपको उनके चपल, हुका, गेम्स और दूसरी काफी परसनल चीज़े भी देखने को मिलेगी पवारा हॉल में काफी सारे musical instruments रखे गया है और इसके आसपास बूज शरदबाग पैलेस शरदबाग पैलेस जिसको राजवाटिका के नाम से भी जाना जाता है वो कींग का ओफिशल रेसिडेंस हुआ करता था अब अंटिल 1991 अभी इस पैलेस को म्यूजियम में बदल दिया गया है एक अमेजिंग बात यह है कि इस पैलेस में आप रह थे फो टू नाइट्स I would recommend कि आप यह experience जरूर करे और इसी तरह आप इस पैलेस की जो रॉयल फैंबली उससे भी मिल सकते है they are very sweet and we had a really good time there शरदबाग पैलेस पे एक dedicated history वीडियो आर आया हमारी चैनल पे so stay tuned for that Smritiwan Earthquake Museum नेक्स्ट जो हमारी लिस्ट में प्लेस है वो है Smritiwan Earthquake Museum unfortunately due to time constraint हम यह प्लेस विजिट नहीं कर पाई थे but I would definitely recommend that you visit this place in your next trip to Bhuj 2001 माए अर्थक्वेक के जो विक्टिम से उनकी याद में Smritiwan Earthquake Museum बनाया गया है यह modern इंडिया का largest memorial and museum है जो की 470 acres में फैला हुआ है और यह भुजी और डूंगर hills पे बनाया गया है यह museum में 1.1 Megawatt solar power plant है जिनकी help से यह museum और memorial renewable green energy पे चलता है इस memorial में 50 से ज्यादा check damn reservoirs है जहाँ पे 2001 के earthquake के 13,000 से ज्यादा victims के name plates है Smritiwan Earthquake Museum को 7 galleries में divide किया गया है जिनको rebirth, rediscover, restore, rebuild, rethink, relieve and renew नाम दिये गया है So यह थे कुछ places चो आप Bhuj City के अंदर visit कर सकते हो अब चलते हैं Bhuj City से west direction में और बात करते हैं अपने पहले place की जो की है माता का mud माता का mud approximately 100 km दूर है Bhuj City से और यहाँ पे आशापूरा माता का बहुत बड़ा temple है जिसके दर्शन के लिए बहुत दूर दूर से लोग आते है 14 सेंचुरी में बनाये गया आशापूरा माता का ये temple चाड़ेजा समाज और पूरे भूज के लिए बहुत ही important धार्मिक place है यहाँ पे दर्शन के लिए आने वाले शद्दा लोगों फ्री में दोनों टैम पे प्रसाद भी दिया जाता है जो कि एक बहुत ही अच्छी सेवा है दर्शन के साथ साथ आप यहाँ पे काफी सारी चीजों की शॉपिंग भी कर सकते हैं लगपद फोर्ट माता के मर्से 40 किलोमेटर वेस साथ पे पड़ता है लगपद गाव जहाँ पे आता है लगपद फोर्ट यह लगपद गाव 18 सेंचुरी में एक बहुत ही इंपोर्टन पोर्ट हुआ करता था फोर्ट ट्रेडिंग लगपद गाव और इस फोर्ट का नाम 13 सेंचुरी के सिंद रूलर राव लखा के नाम पर से रखा गया है सिंदू रिवर पे बना हुआ यह सिटी 18 सेंचुरी में बहुत ही इंपोर्टन पोर्ट का काम करता था और इसी वज़े से इसकी सिक्यूरिटी के लिए फते मोहमद ने 1801 में इस फोर्ट के आसपास बड़ी बड़ी दिवारे बनवा दी जो आप अभी भी वहाँ पे देख सकते हैं 18 सेंचुरी की शुरुआत में यहाँ पे ट्रेडिंग बहुत जोर शोर से चल रहा था बट 1819 के अर्थक्वेक के बाद सिंदू रेवर का पानी लगपद पे आना बंद हो गया और इसी रिज़न की वज़े से लगपद टाइम के चलते एक गलॉरियस ट्रेडिंग सिटी से एक गोफ्स टाउन बनके रह गया लगपद फोर्ट के पास एक गुरु द्वारा भी है जो आप विज़िट भी कर सकते है और लंगर का आनंग भी ले सकते है ऐसा माना जाता है कि गुरु नाना के यहाँ पे दो बार रुके थे अपनी जर्नी के दोरान नेक्स्ट अप इस कडिया द्रो जिसको Grand Canyon of India के नाम से भी जाना जाता है अनफोर्चिनेटली यह प्लेस हमारे लिस में होने के बावजुद भी हम यह विज़िट नहीं कर पाए थे यहाँ पे यहाँ पे जरूर विज़िट करें यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के रॉक फॉर्मेशन है और उनके बीच में से पानी बैरा है यह एक बहुत ही ओफबिट प्लेस है जो सबको पसंद आएगी नहीं यहाँ तक पहुंचना थोड़ा चैलेंजिंग भी है बिकोज रास्ता खराब होने की वज़े से कार या फिर बाइक चला के यहाँ पहुंचना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है यहाँ पे आपको entry point पे jeeps मिल जाएगी जो आपको approximately 1000 या 1500 रुपीज पर पर संद के हिसाब से अंदर तक लेके जाएगी तो चलिए अब बात करते है भूज के सबसे फेमस प्लेस के बारे में the white run and the tent city भूज आए और white run नहीं देखा देन आपकी trip incomplete है and I would also suggest कि आप सिप white run ही ना देखे आप tent city में भी रुके ताकि उसका food, cultural program और activities है उसका भी आप मज़ा उठा सकते है run of catch जिसे white desert के नाम से भी जाना जाता है वो दुनिया का सबसे बड़ा salt desert है every year November से लेके फरवरी तक यहाँ पर run उसका होता है जिसमें आप tent city में रहे के different different culture activities, trip to white run and tents में रहने का मज़ा ले सकते है tent city में भी आपको different types के tent मिल जाएगे based on your requirements and budget tent city के package में आप breakfast, lunch, high tea, dinner, cultural program और visit to white run भी included होता है यहाँ पे आप one night, two nights और even three nights तक रुख सकते हैं जहाँ पे आप daily यहाँ से आपको different different places विजिट करने के लिए लेके जाते हैं I am adding the link in the description जहाँ से आप tent city के लिए अपना package book करवा सकते हैं वाइट रन के विजिट के टाइम पे आप वहाँ पे sunset क्या मज़ा उठा सकते हैं और इसके अलावा camel riding, horse riding, adventure bike riding, paramotoring और sunset photography भी कर सकते हैं कालोडूंगर tent city से आप विजिट कर सकते हैं कालोडूंगर जो की कच रिजियन का highest point है यह कच रिजियन का last point है जहां तक लोगों को जाना allowed है यहां से आप army post, पूरे कच desert का view और border भी देख सकते हैं कालोडूंगर के बीच रास्ते में magnetic hill करके एक area भी आता है जहाँ पे magnetic field की वज़े से आपकी car automatically reverse में चलने लगती है कालोडूंगर पर 400 years old दतातरी temple भी है कालोडूंगर के top पे जाके आप binoculars rent कर सकते हो जिसकी help से आप India-Pakistan bridge, Hanuman temple, last Indian village जैसे points भी देख सकते हैं इट विल कोस्ट यो approximately 50 to 100 rupees per person to rent it and I would suggest के आप binoculars है वो top पे जाके rent करें instead of दतातरी temple road to heaven last but not at all list जो place हमारे list पे है वो है road to heaven I am sure आप लोगों ने बहुत सारी reels देखियोगी Instagram पे इस place की but trust me वो reels इस place की beauty और danger को justify नहीं करते है it's a really surreal experience to visit this place ये 35 to 40 km long narrow road है जिसके दोनों साइड पे थोड़े किलोमेटर पे पानी और थोड़े किलोमेटर पे आपको white run दिखेगा when you enter the road to heaven रास्ते के दोनों तरफ पानी है जो की honestly थोड़ा जादा डरावना भी लगता है when you see it for the first time there are some spots along with the road जहाँ पे आप अपना vehicle park करके फोटोग्राफी भी कर सकते है but that landscape is very surreal जो वहाँ पे परस्नली जाके आपको feel होगा की why it is called road to heaven ये रास्ता आपको दोलाविरा लेके जाता है जो की एक इंडस्वेली civilization का part था visit this road in the daytime only because night पे यहाँ पे कोई lights भी नहीं है and it could be very dangerous I am not sure यहाँ पे night time पे driving allowed है या नहीं but अगर दिन में यह इतना dangerous लगता है then you can only imagine night time पे तो क्या हालत होगी first time ये road पे चलने वालों के लिए so guys ये थे कुछ places जो आप अपनी कच ट्रिप पर विजट कर सकते है there are few more places जो आप विजट कर सकते हैं अपने भूज और उसके आसपास if you have more time some of the places जो हम भूज में विजट नहीं कर पाए थे वो है स्वामिनारान टेंपल, कच फॉसिल पार्क, वंदे मात्रम मेमोरियल और नारायन सरोवर so अगर आपके पास extra time है तो आप यह places भी विजट कर सकते है so that's it for today's video अगर यह video आपको पसंद आ है then please hit the like button, share it with your friends and family जो की भूज की trip प्लान कर रहे है and also subscribe to the channel for more travel videos like this and we'll see you in the next video, happy traveling I'll see you in the next video